Asslam o Alikum dosto, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सब लोगों को अपने अपने घरों में खुश रखें। मैं हूँ Isha Javaid और आज आप लोगों के लिए लेके आई हूँ chicken zinger strips की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही ईजी है। बाहर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बनेगी। चलिए जिसे बनाना हम शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे boneless chicken ले लिया, जिसे मैंने strips की फॉर्म में कट कर लिया। उस, उसकी मैरिनेशन शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है, कूटा हुआ लहसुन अदरक लिया था एक चम्मच। उसके बाद सॉसेज शामिल करेंगे। इसमें मैं सबसे पहले सिरका लूँगी दो चम्मच। उसके बाद इसमें जाएगी चिली सॉस एक चम्मच। उसके बाद इसमें जाएगी सोया सॉस दो चम्मच। उसके बाद हम इसमें मसाले जो हैं वो शामिल कर लेते हैं। सबसे पहले इसमें जाएगी चिली फ्लेक्स, कुटी हुई लाल मिर्च यानी कि एक चम्मच। उसके बाद इसमें जाएगा नमक एक चम्मच। उसके बाद इसमें जाएगा गरम मसाला पाउडर तकरीबन हाफ़ चम्मच के करीब। उसके बाद इसमें जाएगी हल्दी तकरीबन दो से तीन चुटकी। इन सभी Ingredients को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से इसकी मिक्सिंग और chicken पे कोटिंग हो जाए। उसके बाद हम इसकी मैरिनेशन करेंगे। तकरीबन आधा घंटा इनफ होगा, क्योंकि हमने इसे बहुत ही पतली strips में काटा हुआ है और इससे chicken की मैरिनेशन जो है वो बहुत अच्छे से हो जाएगी। उसके बाद मैंने यहाँ पे मैदा लिया है चार से पाँच चम्मच के करीब। इसके अंदर कुछ ड्राई Ingredients जाएंगे। सबसे पहले इसमें जाएगा नमक एक चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, गरम मसाला पाउडर दो चुटकी। उसके बाद इसमें जाएगी काली मिर्च तकरीबन चार चुटकी के करीब। उसके बाद इसमें जाएगा थोड़ा सा ऑरिगेनो। इन सभी चीज़ों को डाल के हम अच्छे से इस, इसकी मिक्सिंग कर लेंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम chicken की जो है वो कोटिंग करेंगे। और एक अदद अंडा जो है वो मैंने फेंट लिया था। Chicken की एक स्ट्रिप लेंगे, इसे हम पहले जो है हमारे ड्राई Ingredients मैदे में उसमें कोट कर लेंगे। एक कोट पहले इसका करेंगे हम, उसके बाद इसे हम अंडे में डिप कर देंगे। अब एक कोट यहाँ पे अंडे का होगा। इसको दोबारा हम मैदे के मिक्सचर में जो है दोबारा कोट करेंगे, डबल कोट करेंगे तो ये उतने ही क्रिस्पी बनेंगे। आप चाहें तो एक सिंगल कोट भी कर सकते हैं, वो भी इनफ होगा। इसी तरह हमने सारी strips जो हैं वो उसको इसी तरीके से हम लोगों ने कोट कर लेना है। ये देखिए यहाँ पर इसकी अच्छे से कोटिंग हो चुकी है। इसी तरह मैंने सारे chicken के strips को अच्छे से कोट करके इसे थोड़ी देर के लिए फ्रीज़र में रख दिया था, जिससे इसकी कोटिंग जो है वो फ्राई करते वक्त बिखरेगी नहीं, हमारी strips जो हैं वो टूटेंगी नहीं। यहाँ पे मैंने ऑयल को अच्छी तरह से गर्म कर लिया था। पहले छोटे से पीसेस डाल के देख लेंगे। अच्छे से गर्म इसलिए करना है ताकि इसके ऊपर से जो है हमारी कोटिंग वो उतर के लहदा ना हो जाए। तो हमने यहाँ पे पहले हाई फ्लेम पे ऊपर वाली कोटिंग को हल्का सा जो है वो पकने देना है। उसके बाद हम लो फ्लेम पे इसे अच्छी तरह से कुक करेंगे ताकि chicken हमारा अंदर से कच्चा ना रह जाए।
यहाँ पे मैंने लो फ्लेम पे तकरीबन से चार से पाँच मिनट कुक किया था, पहले एक साइड से फिर दूसरी साइड से। और यहाँ पे हमारी फिंगर स्ट्रिप जो है वो बनकर बिल्कुल तैयार हो गई हैं। बहुत ही टेस्टी और yummy बनी थी, खाने में भी बहुत ही टेस्टी थी। लाजमी से ट्राई कीजिएगा, बच्चों को बहुत पसंद आती हैं, बनाना भी बहुत ईजी है। इस रेसिपी को लाजमी एक दफ़ा ट्राई कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन पर भी लाजमी क्लिक कीजिए। और अपना बहुत बहुत ख्याल रखें, मुझे दुआओं में याद रखें। अगली वीडियो तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।